तो Tata अपनी गाड़ियों को दिन पर दिन अच्छा बनाता जा रहा है, एक एक जो डिमांड है कस्टमर की उनको पूरी कर रहा है। जैसे कि पहले इन्होंने गाड़ी के अंदर CNG दी, फिर CNG के बाद उसका जो बूट स्पेस है वो बढ़ाया, लोगों को ज़्यादा लगेज भी कैरी कर पाए लोग और उसके अंदर CNG भी मिली। अब क्या है कि जिनको ऑटोमेटिक चाहिए था उन्हें अब CNG के अंदर ऑटोमेटिक का भी जो ऑप्शन है वो देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो अगर हर एक ब्रांड ऐसे ही अपने कस्टमर की डिमांड को, नीड को समझे और अपनी गाड़ियों के अंदर अपग्रेड करे तो वो वाकई में काफ़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे आप लोगों के सामने है 2024 new Tata Tiago CNG automatic, जो कि आप देख सकते हैं Tata एक देश का पहला ऐसा ब्रांड बन चुका है जिसकी गाड़ियाँ CNG के साथ साथ अब ऑटोमेटिक में भी आया करेंगी। तो अब यहाँ पे आप इस पर फोकस कीजिए, देखो आप यहाँ पे चार बातें लिखी हैं जो कि वाकई में एक बहुत बड़ा सच है और सेफ्टी जो है वो भी यहाँ पे बढ़ाई गई है। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ 2024 new Tata Tiago CNG automatic XTA variant, जिसकी एक शोरूम कीमत है 7.90 लाख रुपीज़। ये जो वेरिएंट है ये काफ़ी ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट है, जिसके अंदर आपको सभी काम के फीचर्स जो हैं वो मिल जाते हैं। जब आप इस वीडियो का एंड तक देख लेंगे तब आपके समझ में आएगा कि हाँ भाई, मैंने जो यहाँ पे ये गाड़ी देखी है वो मेरे वाकई में काम की है और मैं इससे वाकई में अपनी जो लाइफ है वो कंफर्टेबल फील यहाँ पे कर सकता हूँ। तो इस गाड़ी के अंदर आपको मिलता है 1.2 लीटर का 3 cylinder naturally aspirated petrol engine, जो कि प्रोड्यूस करता है 72 bhp की पावर और 95 Nm का टॉर्क। सेफ्टी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको गाड़ी के अंदर दो एयरबैग, ABS, EBD ये फीचर्स मिलते हैं। 4 स्टार की जो सेफ्टी रेटिंग्स है वो यहाँ पे इसने ग्लोबल एनकैप के अंदर अचीव कर रखी हैं। अब आप इस गाड़ी का कलर भी देखिए, काफ़ी खूबसूरत कलर यहाँ पे है। सबसे पहले बात करते हैं फ्रंट प्रोफाइल के बारे में। फ्रंट में आपको यहाँ पे गाड़ी के अंदर जो है वो हेलोजन हेडलाइट्स मिलती है, यहीं पर आपको इंडिकेटर मिलते हैं और जो क्रोम की फिनिशिंग है वो भी आप देख सकते हैं यहाँ पे दी गई है। और फ्रंट में जो ग्रिल्स है वो आपकी पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग में ग्रिल्स दी गई हैं और ये जो कलर है ये काफ़ी अच्छा यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट भी कर रहा है इन डिज़ाइन के साथ। अब मैं आपको दिखाता हूँ साइड प्रोफाइल से जो इसकी टायर प्रोफाइल है। 14 इंच की यहाँ पे आपको टायर प्रोफाइल मिलती है, 175 बाई 65 आर फोर्टीन। फ्रंट के दोनों टायर्स में डिस्क ब्रेक, रियर टायर में ड्रम ब्रेक्स और स्टाइलिश आपको यहाँ पे जो व्हील्स हैं वो दिए गए हैं, जिनको आप पास से देखोगे तो आपको लगेगा जैसे कि अलॉय व्हील्स हैं, लेकिन ये व्हील कैप्स यहाँ पे हैं गाड़ी के अंदर। और साइड मिरर्स भी आप देख सकते हैं पियानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग में है। यहीं पर आपको जो इंडिकेटर है वो मिलता है, रूफ में आपको एक जो पावर एंटीना है वो मिलता है। और एक छोटी गाड़ी है ये, एक छोटी फैमिली के लिए, और सेफ्टी भी आपको भरपूर इसके अंदर मिलती है। यहीं पे जो डोर हैंडल्स हैं वो आपको बॉडी पेंट फिनिशिंग में देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे आप देखिए 25 सालों के अंदर 50 लाख गाड़ियाँ जो हैं वो यहाँ पे इन्होंने सेल करी है, तो उसका जो सेलिब्रेशन की ब्रांडिंग है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। अब आप साइड प्रोफाइल से गाड़ी को देखिए, इस तरीके की फिनिशिंग आपको Tiago cng Automatic की देखने को मिलती है। पीछे की साइड यहाँ पे आप देखेंगे बिल्कुल सेंटर में आपको हाई माउंट स्टॉप लैंप जो है वो दिया गया है। बैक ग्लास के अंदर कोई भी डिफोगर वाइपर वॉशर नहीं मिलता है और हेलोजन जो टेल लाइट्स हैं वो मिलती है। आई सी एन जी की यहाँ पे ब्रांडिंग हो रखी है, टियागो की यहाँ पे ब्रांडिंग हो रखी है और CNG की ब्रांडिंग वोकल फॉर लोकल। लेकिन ख़ास बात यह है कि जो ऑटोमेटिक है उसकी कोई भी ब्रांडिंग यहाँ पे नहीं मिलती है आपको। बैक बम्पर के अंदर आपको यहीं पे गाड़ी में दो रिवर्स पार्किंग सेंसर्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। और जहाँ पे आपको पेट्रोल फ्यूल टैंक मिलता है यहीं से आप जो CNG है वो फिल करा सकते हैं। थर्टी थर्टी लीटर्स के दो सिलेंडर यानी कि सिक्सटी लीटर्स की जो CNG की कैपेसिटी है वो यहाँ पे आपको मिलती है गाड़ी के अंदर। और माइलेज क्लेम करती है गाड़ी 26.49 किलोमीटर पर केजी CNG। ये काफ़ी अच्छा माइलेज है, आपको CNG का भी ऑप्शन मिलता है, साथ के साथ आपको यहाँ पे ऑटोमेटिक का जो ऑप्शन है वो भी दिया गया है। ये सभी फीचर्स थे एक्सटीरियर के। अब चलते हैं interior की तरफ। उससे पहले आपको की दिखाता हूँ। इस तरीके की की मिलती है, फ्लिप की है। यहाँ पे तीन बटन्स, लॉक, अनलॉक और लाइट यहाँ से ऑन कर सकते हैं ताकि पार्किंग में आसानी से अपनी गाड़ी को आप ढूंढ सकें। दूसरी आपको जो गाड़ी के अंदर सिंपल की है वो दी गई है दोस्तों। ड्राइवर साइड डोर है यहाँ पे गाड़ी का, चारों ही पावर विंडोज़ के जो कंट्रोल्स हैं वो दिए गए हैं। ओ आर वी एम्स को आप इलेक्ट्रिकली यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। नीचे की साइड आपको स्पीकर और बोतल होल्डर का स्पेस दिया गया है। हार्ड प्लास्टिक का यहाँ पे यूज़ है। और ये गाड़ी का interior है। यहाँ पे जो आपकी ड्राइवर साइड सीट है आप इसको मैनुअली यहाँ पे हाइट भी एडजस्ट कर सकते हैं। फ्रंट के दोनों सीट्स में दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट और फैब्रिक सीट्स जो है आपको गाड़ी के अंदर वो मिलती हैं। अब आप अंदर भी देखिए, जो गाड़ी का बाहर से कलर है उसकी जो फिनिशिंग है वो यहाँ पे भी दी गई है एसी वेंट वगैरह पे, ताकि गाड़ी थोड़ी सी खूबसूरत लगे देखने में। ये जो आपका स्टीयरिंग है ये इलेक्ट्रिक स्टीयरिंग है, आप इसको यहाँ पे टिल्ट एडजस्ट कर सकते हैं। और लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको जो ऑडियो के कंट्रोल्स हैं वो दिए गए हैं, जहाँ से कॉल कनेक्ट, डिस्कनेक्ट, वॉल्यूम आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, ब्लूटूथ कनेक्ट कर सकते हैं। ये सभी चीज़ें आपको दी गई हैं। ये गाड़ी का रियर डोर है, यहाँ पे भी आपको पावर विंडो का जो स्विच है वो मिलता है, नीचे की साइड स्पीकर और बोतल होल्डर का स्पेस। और ये इस गाड़ी की रियर की सीट है, क्योंकि एक छोटी गाड़ी है तो उसी हिसाब से इसकी जो सीटिंग है वो भी दी गई है आपको। रियर में आपको यहाँ पे फिक्स हेडरेस्ट मिलते हैं, कोई भी आर्मरेस्ट वगैरह नहीं मिलता। ड्राइवर साइड सीट मेरी हाइट के अकॉर्डिंग एडजस्ट है, मेरी हाइट पाँच फुट ग्यारह इंच है, तो अगर मेरी हाइट के सेम बंदे आगे पीछे बैठते हैं तो थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ पे ज़रूर होगी। अभी मैंने देखो इसको फुल कंफर्ट पे किया हुआ है, तो यहाँ पे मेरे जो नीज़ हैं वो टच हो रहे हैं और यहाँ पे कंफर्टेबल दो ही बंदे बैठ सकते हैं इस सीट पे। यहाँ पे रियर सीट पे भी आपको फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स जो हैं वो मिलते हैं। और आप देखिए ये सेंटर में जो लाइट है वो दी गई है, ये आगे और पीछे दोनों जगह काम करती है। जब आप रियर सीट पे बैठते हैं तो इस तरीके की फिनिशिंग आपको मिलती है इस गाड़ी के डैशबोर्ड की। रियर सीट पे देख सकते हैं यहाँ पे एक बोतल होल्डर का स्पेस है, कोई भी मोबाइल चार्जिंग सॉकेट वगैरह नहीं है। मोबाइल चार्जिंग सॉकेट जो है वो सिर्फ यहाँ पे आगे ही आपको मिलता है। आप देख सकते हैं ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट दिया गया है, एक यूएसबी पोर्ट दिया गया है। रियर सीट पे वो फैसिलिटी आपको नहीं मिलती है। रिक्लाइन एंगल भी थोड़ा सा इसका कंफर्टेबल नहीं है, थोड़ा सा कम कंफर्टेबल है।
बाकी अब चलते हैं बूट की तरफ और आपको दिखाता हूँ बूट स्पेस कितना है इस गाड़ी का। बूट ओपन करने के लिए यहाँ पे आपको कोई भी बटन नहीं मिलता, वो आपको अपने ड्राइवर साइड जो फ्लोर है वहीं पर आपको ऑप्शन मिलता है, उसके अलावा आप ओपन नहीं कर सकते हैं। और आप देखें यहाँ पे ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी का यूज़ करके इन्होंने यहाँ पे जो बूट स्पेस है वो किस तरीके से मैनेज किया है। तो यहाँ पे नीचे की साइड आपके जो CNG के सिलेंडर्स हैं वो यहाँ पे हैं, जो कि इस कारपेट से यहाँ पे कवर कर रखे हैं। बट इसकी जो हाइट है वो आप देखें, यहाँ पे ये ओपन होता है, यहाँ तक सिलेंडर है, उसके बाद आपको स्पेस मिलता है। पार्सल ट्रे आपको नहीं मिलती है, तो अगर हम यहाँ पे पार्सल ट्रे लगा देंगे तो मुश्किल से एक फिट भी जो स्पेस है वो नहीं मिलता। लेकिन अगर आप पार्सल ट्रे नहीं यूज़ करते हैं तब आपको अच्छा खासा जो लगेज है उसके रखने की जो जगह है वो आराम से यहाँ पे गाड़ी के अंदर मिल जाएगी। तो यहाँ पे इसकी टूल किट वगैरह जो है वो दी गई है गाड़ी के अंदर, और स्पेयर व्हील जो है वो आपको दिया गया है गाड़ी के नीचे की साइड। ये देखो आप, स्पेयर व्हील यहाँ पे आपको मिलता है। तो जिन गाड़ियों के अंदर बूट स्पेस की कमी है उसमें ये काफ़ी हेल्पफुल है कि ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी डाल दी यहाँ पे और बूट बढ़ा दिया। अब बूट बंद करते हैं और कंक्लूड करते हैं इस वीडियो को, क्योंकि ये वेरिएंट है XT variant. अगर आप इस XT variant को CNG में मैनुअल लेते हैं तो एक शोरूम कीमत है 7.35 लाख रुपीज़, और अगर आप AMT में जाते हैं तो एक शोरूम कीमत है 7.90 लाख रुपीज़, यानी कि 55,000 रुपीज़ एक्स्ट्रा डाल के, यानी कि पचपन हज़ार रुपये ज़्यादा दे के आपको 5 स्पीड AMT transmission मिल जाता है गाड़ी के अंदर, जो कि अगर आप भीड़ भाड़ में गाड़ी चलाते हैं, आपको माइलेज भी चाहिए, तो आपके लिए एक वरदान ये साबित हो सकता है। क्योंकि बहुत लोग जो है वो मैनुअल गाड़ी चला के थक जाते हैं, जिनकी डेली की रनिंग 100-150 किलोमीटर होती है, ऑफिस जाना होता है या लंबे अप डाउन वो करते हैं, तो वहाँ पे ये गाड़ी आपके काफ़ी काम आएगी। और मात्र पचपन हज़ार रुपये ज़्यादा दे के, तो कोई ज़्यादा बड़ा ये नहीं है कि अमाउंट का गैप है, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं अपनी गाड़ी को। मैनुअल चाहे मैनुअल ले लीजिए, CNG में ऑटोमेटिक चाहिए ऑटोमेटिक ले लीजिए, वो आपकी मर्जी है। तो मैंने आपको आज की इस वीडियो में Tata Tiago CNG automatic XTA variant का कंप्लीट walkaround review यहाँ पे करके दिखाया। कैसी लगी आपको वीडियो, कैसी लगी ये गाड़ी, कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आप और भी वीडियोस देखना चाहते हैं मेरे चैनल के ऊपर तो आप जाइए मेरे चैनल पे, वीडियो सर्च कीजिए, आपको काफ़ी सारे ownership review, mileage test, walkaround review देखने को मिल जाएंगे। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।